दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांतरिक देश भारत, क्या कभी मुस्लिम राष्टर बन सकता है? समय समय पर हिंदूओं को डराते हुए, ऐसी अफवाह सोशल मीडिया पर खुब शेयर की जाती है कि 2050 तक भारत में मुस्लिम अबादी इतनी हो जाएगी कि वो हिंदूओं को पीछे छोड़ देंगे और भारत को मुस्लिम राष्टर बना कर तुम पर राज करेंगे देश के बड़े-बड़े नेता भी कई बार इस पर बयानबाजी कर चुके हैं और हिंदूओं के अंदर एक डर भरने का प्रयास भी करते आ रहे हैं जबकि हकीकत का इससे कोई लेना देना नहीं है मुस्लिम राष्ट बनाना तो दूर की बात है आईए पहले अबादी के इशू को देखते हैं जिसमें हम सेंसस अफ इंडिया यानि भारतीय जनगर्ना की 1951 से अब तक का रिपोर्ट देखेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई में 2050 तक मुस्लिम अबादी के अइतबार से हिंगु को पीछे छोड़ देंगे 1951 में जब पहली बार भारत में जनगर्ना हुई थी तब भारत की कुल अबादी 36 करोड़ 10 लाख थे जिसमें 30 करोड़ 35 लाख हिंदू अबादी थी और 3 करोड़ 14 लाख मुसलिम अबादी थे परसेंटेज अगर देखें तो 84.1 परतिशत हिंदू अबादी थी और 9.8 परतिशत मुसलिम अबादी फिर 1961 की जनगर्ना में टोटल पापुलेशन हुआ थे 40 करोड 92 लाख जिसमें 36 करोड 65 लाख हिंदू और 4 करोड 79 लाख मुसलिम इसमें पापुलेशन गुरोथ अगर देखें तो 6 करोड 30 लाख हिंदू का गुरोथ हुआ और 1 करोड 15 लाख मुसलिमों का गुरोथ हुआ ऐसे ही 1971 में 8 करोड 68 लाख हिंदू बढ़े और 1 करोड 45 लाख मुसलिम बढ़े फिर 1981 का आकड़ा देखिए और 1991 और 2011 का आकड़ा भी देखिए इन आकड़ों को ध्यान से देखिए इससे आप समझ पाएंगे कि हिंदुों के पापुलेशन गुरोथ में और मुस्लिमों के पापुलेशन गुरोथ में कितने का फर्क है कहां 13 करोड 87 लाग की बढ़ाद और कहां 3 करोड 40 लाग की बढ़ाद अब अगर पर्तिशत की नजरीए से देखें तो 19 सविक्यावन में हिंदु पापुलेशन 84.1 पर्तिशत थी जो 2011 में घट कर 89.8 पर्तिशत हो गई जबकि मुस्लिम पापुलेशन 1951 में 9.8 पर्तिशत थी जो 2011 में 14.23 पर्तिशत हो गई ये पर्सेंटेज के बढ़ने और घटने का क्या लोजिक है इन फिगर्स को याद रखिएगा इस पर हम बाद में बात करते हैं पहले हम according to मुस्लिम पर्सेंटेज ग्रोथ ये देखते हैं कि इस हिसाब से मुस्लिमों को हिंदूों के इक्वेल होने में कितना समय लगेगा जिससे ये किलियर हो जाएगा कि ये कितना बड़ा जूट फैलाया जा रहा है आगे बात करते हैं पहले आप इन फिगर्स को देखिए इसमें 1961 से 2011 तक के हिंदू और मुस्लिम ग्रोथ रेट है जिसमें 1952 से 1961 तक मुस्लिम पापुलेशन ग्रोथ रेट 32.5 परतिशत था जो अब घट कर 24.6 परतिशत तक आ गया है हाला कि ये रेट अब बढ़ने वाला नहीं है बलकि अभी और घटने वाला है लेकिन अगर मान लिया जाए कि इसी रेट से हिंदू और मुस्लिम पापुलेशन बढ़ती है तो 2021 में मुस्लिम 4 करोड बढ़ेंगे तो हिंदू इनके 4 गुना यानि 16 करोड बढ़ेंगे मतलब मुस्लिम की अभी टोटल अबादी जितनी है हिंदू उतना एड हो जाएंगे इस हिसाब से हिंदू 112 करोड और मुस्लिम 21 करोड होंगे इसके 10 साल बाद यानि 2021 में हिंदू 131 करोड होंगे और मुस्लिम अबादी केवल 26 करोड इसके बाद अगर इसी rate पर multiply करते जाएं तो 100 साल बाद यानि 2211 में आप देखेंगे कि जहां हिंदू 455 करोड हैं वहां मुस्लिम केवल 155 करोड होंगे मामला अभी आधा भी नहीं पहुँचा इसके 100 साल बाद यानि 2211 में हिंदू अबादी 250 करोड और मुस्लिम 1400 करोड होंगे ऐसे बढ़ते बढ़ते एक वक्त ऐसा आएगा यानि 2211 में ये दोनों population equal होगी तब हिंदू अबादी 6378 करोड और मुस्लिम 6531 करोड होगी इस रफ्तार से ये population growth होता रहा तो 270 साल बाद तब भारत की टोटल अबादी लगबग 13,000 करोड होगी जो मुम्किन ही नहीं है कि इस देश में इतनी अबादी रह सकें आप बस इतना जान लीजिए कि ये दुनिया का सबसे बड़ा भरम फैलाए गया है बस हिंदूों को उक्साने के लिए और उनका इस्तेमाल करने के लिए अब 2050 तक की भरमता तो अपने दिमाग से निकाल ही दो क्यूंकि 2050 तक किसकी कितनी अबादी होगी इस प्यूर इसस सेंटर की जारी की गई आकड़ों में देख सकते हो इसमें दिखाया गया है कि 2010 में हिंदू पापुलेशन 89 परसंट थी जो 2050 में 86.7 परतिशत हो जाएगी वहीं मुस्लिम अबादी 2010 में 14.4 परतिशत थी जो 2050 तक 18.4 परतिशत हो जाएगी अब लोटते हैं वहाँ जहां कुछ देर पहले मैंने कुछ याद रखने को कहा था मुस्लिम पापुलेशन गुरूथ रेट हिंदू पापुलेशन गुरूथ रेट से ज्यादा क्यों है अलग-अलग राजजीतिक नेता अलग-अलग कारण बताते हैं कुछ बताते हैं कि चुकि मुस्लिम ज्यादा बच्चे पैदा करते हैं इसलिए इनका दर बढ़ जाता है लगता है वो फिजिकल दुनिया से हटकर इमेजिनेरी दुनिया में जीते हैं शायद वो नहीं देख पाते हैं कि एक मुस्लिम जितने बच्चे पैदा करता है लगबग उतने ही एक हिंदू भी पैदा करता है कुछ कहते हैं कि ये दर धर्म परिवर्तन के काराण बढ़ता है जबकि ये भी हकीकत नहीं है बलकि इसका असल काराण है देख रेट यानि मरने की संक्या का दर्म मुस्लिमों के कंपेर में हिंदू का देख रेट ज्यादा है खैर ये एक फैक्ट इंफर्मेशन थी तो मैंने सोचा अपने वीवर्स को डिलेवर किया जाए आज के लिए बस इतना है ये इंफर्मेशन अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें और दूसरों तक भी पहुंचाएं और हमसे जूडने के लिए सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन जरूर दबाएं धन्यवाद